हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? मैं sarabjit आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ manchurian की रेसिपी। आज हम Vegetable Manchurian बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी होते हैं और सभी को ये बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। इसमें मैंने सारे टिप्स बताए हैं जिससे आपके manchurian RestaurantsStyle बनेंगे, मुंह में घुल जाने वाले और ऊपर से बिल्कुल क्रंची। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने एक बाउल लिया है, उसके अंदर एक गाजर को ग्रेट करके डाल दिया है। आप गाजर को ग्राइंड भी कर के डाल सकते हैं, मैंने इसे ग्रेट किया है। एक टुकड़ा मैंने यहाँ पे पत्ता गोभी का लिया है, उसे अच्छी तरह चॉप कर लिया है। और एक शिमला मिर्च ली है, उसे भी अच्छी तरह चॉप कर लिया है, उसमें थोड़ा सा एक चम्मच बचा लेते हैं। ये हमारा gravy में काम आएगा। अभी सभी सब्जियों को हम मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद हम इसे अच्छी तरह निचोड़ लेंगे। इस तरह हमने इसे निचोड़ लेना है। जो भी एक्स्ट्रा पानी इसके अंदर होगा वो सारा निकाल लेंगे और दूसरे बॉल में इसे डाल लेते हैं सब्जियों को। अब देखिए इसमें बिल्कुल पानी नहीं रहा है, ये बिल्कुल ड्राई हो चुकी हैं। सभी सब्जियों के अंदर से ये देखिए पानी निकल चुका है। अब इसे साइड में कर देते हैं और यहाँ पे एक चम्मच कटा हुआ अदरक डालेंगे, बिल्कुल फाइनली चॉप डालना है आपने। एक चम्मच कटा हुआ लहसुन डालेंगे, इसको भी बिल्कुल बारीक काट के डालना है। और यहाँ पे काली मिर्च डालेंगे, काली मिर्च आप इसके अंदर वन फोर्थ टी स्पून डाल दीजिएगा। यहाँ पे दो बड़े चम्मच मैदे के डालेंगे इसके अंदर और दो बड़े चम्मच इसके अंदर कॉर्नफ्लावर के डाल देंगे। और यहाँ पे नमक डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा चम्मच मैंने नमक का डाला है। और इन सभी चीज़ों को आपने मिक्स कर लेना है अच्छी तरह। अब हम इसे हाथों से मिक्स करेंगे, चम्मच से इसमें बाइंडिंग नहीं आ पाएगी, पानी आपने इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं डालना है और इसे अपने हाथों से इसी तरह मिक्स करना है। और यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून इसके अंदर बेकिंग सोडा डाल देंगे, खाने वाला सोडा होता है वो डाल देंगे। इससे जो हमारे manchurian है अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट बनेंगे और बाहर से बिल्कुल क्रंची बनेंगे। लीजिए मिक्सचर अब हमारा रेडी हो गया है। अब हमने इसके बॉल्स रेडी करने हैं। बॉल्स हम एक ही साइज़ के बनाएंगे, जैसे अगर छोटे बना रहे हो तो सभी छोटे बनाइए, मीडियम साइज़ के वैसे इसमें रहते हैं। तो यहाँ पे हम लेमन साइज़ के बॉल्स बनाएंगे, सारे एक ही साइज़ के बनाने हैं आपने। और सभी को पहले एक बार रेडी कर लेना है, उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तो आप इसे पहले अंदर से टाइट कीजिए हाथों से, उसके बाद रोल कीजिए, तो आपके बॉल्स बिल्कुल फटेंगे भी नहीं और बिल्कुल परफेक्ट बनकर रेडी होंगे। तो लीजिए सारे बॉल्स हमने यहाँ पे बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब हम इन्हें फ्राई करते हैं और ऑयल को आपने हाई फ्लेम पे गर्म करना है। ऑयल एक बार अच्छी तरह गर्म हो जाना चाहिए, उसके बाद थोड़ा सा कम कर लीजिए गैस को। और अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे ताकि अंदर से भी ये अच्छी तरह पक जाएं। अगर हाई पे फ्राई करते हैं तो अंदर से थोड़े कच्चे रह सकते हैं ये। अब इन्हें चार से पाँच मिनट लग जाएंगे मीडियम से लो फ्लेम पे फ्राई करने पे। आप देखिए इन्हें हम फ्राई कर रहे हैं तो इनमें कलर आना शुरू हो गया है। और इसे आप इसे इसी तरह टर्न करते रहें और ये थोड़ी देर में बनकर रेडी हो जाएंगे और इनका कलर भी बहुत अच्छा आ जाएगा। इसी तरह आपने इन्हें चलाते जाना है ताकि सभी साइड से ये एक एक तरह पकें, बिल्कुल कच्चे ना रहें।
तो लीजिए बॉल्स हमारे बनकर रेडी हो गए हैं। अब हम इन्हें नैपकिन के ऊपर निकाल लेंगे ताकि जो ऑयल वगैरह है एक्स्ट्रा वो निकल जाए। सारे लॉट आपने इसी तरह रेडी कर लेने हैं। सेम यही स्टाइल है फ्राई करने का। तो यहाँ पे दूसरे पैन के अंदर दो चम्मच तेल के डाल लेंगे। अब इसकी gravy रेडी करनी है। एक चम्मच इसके अंदर लहसुन का डाल देते हैं कटा हुआ, एक चम्मच अदरक का डाल देते हैं बिल्कुल बारीक कटा हुआ। इसे हमने थोड़ा सा सौटे कर लेना है। जब ये थोड़ा सा भुन जाएगा तब इसके अंदर एक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को भी हमने हल्का सा भूनना है। इसके अंदर जो हमने एक चम्मच शिमला मिर्च का बचा कर रखा था कटा हुआ वो डाल लेंगे। एक चम्मच से थोड़ा कम इसके अंदर सिरका डालेंगे। यहाँ पे एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस डाल देते हैं। एक चम्मच इसके अंदर रेड चिली सॉस डाल देते हैं। एक छोटा चम्मच इसके अंदर सोया सॉस डाल देंगे। और इन सभी सामान को हमने अच्छी तरह इसके साथ मिक्स कर देना है वेजिटेबल के साथ और थोड़ा सा भून लेना है। जब इसे पका रहे हैं तो इसके लिए हम एक स्लरी रेडी करेंगे। यहाँ पे एक चम्मच हमने कॉर्नफ्लावर का लिया है, यानी कि अरारोट का लिया है। इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालकर इसको घोल लेंगे। घोल कर इसको थोड़ा साइड में रखते हैं। इसे हमने इसकी gravy के लिए डालना है। यहाँ पे दो से तीन चम्मच आप इसके अंदर टमाटो केचप डाल दीजिए। टमाटो केचप से इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा और इसे भी इसके साथ थोड़ा सा कुक कर लेंगे। तो लीजिए, ये हमारे इसकी सब्जियों के साथ कुक हो चुकी है। यहाँ पे जो हमने अरारोट का घोल बनाया था वो इसके अंदर डाल देते हैं। इसे डालने के बाद इसके अंदर एक कटोरी पानी की भर के डाल देंगे। एक कटोरी पूरी पानी की लग जाएगी। यहाँ पे इसके अंदर काली मिर्च स्प्रिंकल कर देंगे और यहाँ पे थोड़ा सा नमक डालेंगे वन फोर्थ टी स्पून। ये यानी कि हमारी जो सॉसेज हैं उनके अंदर भी नमक होता है, तो नमक हमने इसके अंदर बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। नमक को अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। अब इसे हम पका लेंगे अच्छी तरह। इसे जब इसमें बॉयल आ जाएगा तब तक पकाएंगे और इसके अंदर फिर manchurian को डाल देंगे। अब आप देख सकते हैं इनका जो टेक्सचर है, इनकी जो लुकिंग है बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल आ रही है और बहुत ही परफेक्ट हमारे ये manchurian बनकर तैयार हुए हैं। manchurian की जो बॉल्स बनाई हैं उसके अंदर सब्जियां आप अपनी पसंद की डाल सकते हैं। यहाँ पे बीन डाल सकते हैं, फूल गोभी को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं, वो आपकी पसंद रहेगी। तो लीजिए manchurian हमारे रेडी हैं। अब हम इन्हें सर्व करेंगे और इसे देखते ही खाने का मन कर रहा है। तो बहुत ही परफेक्ट हमारे manchurian बनकर तैयार हुए हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि हमारे manchurian बिल्कुल ऐसे ही बने और बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बने तो आप सारे टिप्स को फॉलो कीजिएगा और सेम इसी रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे हम बहुत सारी recipes लेकर आएंगे और आप इस अगर रेसिपी को बना रहे हो तो आप अपने रिव्यू ज़रूर दीजिएगा। इसके ऊपर से थोड़ा सा धनिया और स्प्रिंग अनियंस डाल दीजिए तो ये manchurian बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल आपको दिखेंगे और खाने में तो इतने लाजवाब हैं कि अगर आपने इसे एक बार बनाया तो आपके मन से इसकी इसका टेस्ट जाएगा ही नहीं कभी भी। बहुत ही यमी manchurian बने हैं। तो लीजिए एक बाइट आपके लिए है। और मैंने जब जब ये manchurian घर में बनाए हैं सबको बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, वो इतने मज़े से खाते हैं। और एक आपने इसे बहुत ही हेल्दी तरीके से बनाया है, बहुत ही हाइजीनिक तरीके से बनाया है, क्योंकि हम घर पे साफ़ सुथरे ढंग से हर चीज़ रेडी करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिएगा।